इस बार कॉमनवेल्थ गेम्स में वेट लिफ्टरों ने भारत की बल्ले बल्ले कर दी और अगर आप देखें तो एक गोल्ड मेडल, दो सिल्वर मेडल, एक ब्रॉन्ज मेडल भारत की झोली में गया है। मीराबाई चानू जो कि ओलंपिक के सिल्वर मेडलिस्ट हैं, उन्होंने गोल्ड मेडल पर कब्जा किया और उसके अलावा बिंदिया और संकेत ने भारत को सिल्वर मेडल दिलाए और गुरुराज पुजारी कांस्य पदक जीतने में कामयाब रहे। हालाँकि अपने पिछली बार के सिल्वर मेडल के प्रदर्शन को दोहरा नहीं पाए, लेकिन मुद्दा आज ये है कि अब भारत को और गोल्ड मेडल कहाँ मिलेंगे। अब जो अगर आज के दिन की बात करें तो जेरेमी लाल रेणुगा एक ऐसे वेटलिफ्टर हैं जिन्हें कोई आम तौर पर आम पब्लिक नहीं जानती, बहुत जो वेट लिफ्टिंग से जुड़े हुए हैं, बारीकी से जानते हैं, वही इनको जानते हैं। और ये खिलाड़ी सड़सठ किलोग्राम में आज अपनी चुनौती रखने जा रहे हैं, मिजोरम से ताल्लुक रखते हैं और 2018 में जो यूथ ओलंपिक गेम्स हुए थे उसके ये स्वर्ण पदक विजेता हैं और नेशनल रिकॉर्ड होल्डर हैं और तीन तीन नेशनल रिकॉर्ड होल्डर हैं, स्नैच में भी, क्लीन एंड जर्क में भी और टोटल में भी। स्नैच में 141 किलोग्राम, क्लीन एंड जर्क में एक सौ सड़सठ किलोग्राम और कुल मिलाकर 306 किलोग्राम और सड़सठ किलोग्राम। अगर ये परफॉर्मेंस वो दोहराने में कामयाब हो गए, यानी 306 किलोग्राम वजन उठाने में कामयाब हो जाते हैं, तो उन्हें गोल्ड मेडल जीतने से कोई नहीं रोक पाएगा। क्योंकि अगर हम देखें तो पिछली बार के जो 2018 के जो इस वजन में जो परफॉर्मेंस था वो 299 के आसपास था, 299 किलोग्राम पर ही गोल्ड मेडल हासिल हुआ था। तो जाहिर सी बात है उनका दावा बहुत ही मजबूत है और 178 और 165 और कुल मिलाकर 303 ये इनका परफॉर्मेंस था। कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में 305 किलोग्राम इन्होंने कुल मिलाकर वजन उठाया था और वहां भी इन्हें स्वर्णिम सफलता हासिल हुई थी और इन्हें यूथ आइकन कहा जाता है और नॉर्थ ईस्ट में इनकी बहुत ही जबरदस्त धूम है। और सबसे अच्छी बात यह भी है कि पाकिस्तान के जो तन, तन्हा एक, एक बॉक्सर हैं वो यहाँ पर नहीं भाग ले पा रहे क्योंकि डोपिंग में वो पकड़े गए थे, डोप टेस्ट में पॉजिटिव रहे। और उसके अलावा वेल्स के जो एक खिलाड़ी हैं गेमेत, जो गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं और बहुत उनका शानदार प्रदर्शन रहा है, उनसे उन्हें जरूर कुछ टक्कर मिल सकती है, चुनौती मिल सकती है। और दूसरे खिलाड़ी होंगे पॉपी हजारिका। पॉपी हजारिका लड़की महिला हैं, उनसठ किलोग्राम में अपनी चुनौती रखने जा रही हैं और इन्होंने चौरासी किलोग्राम स्नैच में और 105 किलोग्राम क्लीन एंड जर्क में वेट उठाया और अपना दावा रखा है मजबूती के साथ। लेकिन इनके साथ भी थोड़ी सी आर्थिक दिक्कतें आई और बीच में तो ये आर्थिक कारणों से जो है वेट लिफ्टिंग को छोड़ने जा रही थी, लेकिन इनकी मां का भला हो जिन्होंने इनका खूब मॉरल बूस्टअप किया और इन्हें कहा नहीं आपको हम हैं और आपको जरूर अपना परफॉर्मेंस अच्छा करना होगा। तो इनकी मां का बहुत बड़ा योगदान है और इनके पिता जो हैं वो भी वो बचपन में ही चल बसे थे और जिसकी वजह से थोड़ा तन्हा महसूस किया इन्होंने। और इसके बाद तीसरी खिलाड़ी तीसरे जो खिलाड़ी होंगे वो तिहत्तर किलोग्राम में अपनी चुनौती रखेंगे। अचिंता शोली, जो कि कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में भी जो है स्वर्ण स्वर्ण पदक हासिल कर चुके हैं 2021 में भी और 2019 में भी, तो उनसे भी कुछ उम्मीदें रहेंगी पदक की, क्योंकि इस बार जो वेट कैटेगरीज है ये तिहत्तर किलोग्राम में अपनी चुनौती रख रहे हैं, लेकिन सतहत्तर किलो में जो शिवलिंगम ने पिछली बार गोल्ड मेडल जीता था वो इस बार वेट कैटेगरी नहीं है, उनहत्तर किलोग्राम वेट कैटेगरी नहीं है, लेकिन एक नई कैटेगरी है तिहत्तर किलोग्राम। यहाँ पर उन्हें एडजस्ट करना पड़ेगा, एक नए मानदंड स्थापित करने होंगे, क्योंकि क्या परफॉर्मेंस का रहता है और कहाँ पर खिलाड़ियों ने पिछली बार परफॉर्म किया था इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि ये वजन ही नहीं था उस वक्त। लेकिन ये नए वेट कैटेगरी में एक नई चुनौती रखेंगे भारत की ओर से अचिंता। तो इस तरह से इन तीन बॉक्सर, तीन वेट लिफ्टर से काफी उम्मीदें रहेंगी। और जो, जो दूसरे दिन आपको देखने को मिला, मीराबाई, बिंदिया, संकेत और गुरुराज, क्या इस परंपरा को आगे जेरमी स्वर्ण पदक के साथ बढ़ा पाएंगे? और बाकी दोनों वेट लिफ्टरों पर भी काफी उम्मीदें टिकी हुई हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद कीजिए हम कि ऑल ऑल द बेस्ट कहेंगे हम अपने इन वेट लिफ्टरों को, और वो उनका निरंतर अच्छा प्रदर्शन जारी रहे। नमस्कार।